नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे गिरिराज पत्रिका, जो कि हिमाचल प्रदेश की साप्ताहिक पत्रिका है। देखिए, गिरिराज पत्रिका का फरवरी 2024 का ये सेकंड पार्ट जो है वो है। इससे पहले जितने भी गिरिराज पत्रिका के एडिशन हुए हैं उन सभी को हम डिस्कस कर चुके हैं और प्रीवियस ईयर के एडिशन भी जो है हम डिस्कस कर चुके हैं। इस साल की प्लेलिस्ट जो है वो अलग से बना दी गई है, पिछले साल की प्लेलिस्ट आपको अलग से मिल जाएगी। क्वेश्चन नंबर वन से जो है वो अभी हम डिस्कशन जो है वो स्टार्ट करेंगे। बोलते हैं under Rajiv Gandhi self employment startup scheme what percentage of subsidy will be provided for setting up a solar solar energy project of one megawatt in second phase. तो बोलते हैं कि राजीव गांधी स्वरोजगार स्टार्टअप योजना जो चलाई गई है, इसके दूसरे चरण की बात की जा रही है। इसमें एक मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजना स्थापित करने के लिए कितने परसेंट सब्सिडी जो है वो दी जाएगी। अगर कोई एक मेगावाट तक की परियोजना को जो है वो जो है वो यहाँ पर स्थापित करना चाहता है तो उसको जो है वो सब्सिडी दी जाएगी कितनी, चालीस परसेंट। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अब देखो, हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा ये राजीव गांधी स्वरोजगार स्टार्टअप योजना चलाई गई है। इसमें सरकार कहती है कि आप जो है वो सोलर पावर प्रोजेक्ट अगर स्थापित करते हैं, अगर उसकी कैपेसिटी एक मेगावाट तक की होती है तो हम आपको जो है वो चालीस परसेंट सब्सिडी जो है वो देंगे। इसके अलावा ये कदम कहाँ की ओर बढ़ता है, ये कदम बढ़ता है जो हिमाचल को ग्रीन एनर्जी स्टेट बनाने का टारगेट रखा गया है दो हज़ार छब्बीस तक, उस टारगेट को अचीव करने में जो है ये हेल्प करेगा। और हिमाचल प्रदेश सरकार कहती है कि इसके अलावा हम और भी सब्सिडीज़ जो है वो देते हैं, जैसे कि 85 परसेंट सब्सिडी जो है वो सरकार देने की बात कहती है सोलर फेंसिंग के ऊपर। सोलर फेंसिंग के ऊपर 80 परसेंट सब्सिडी दी जाएगी अगर तीन या तीन से ज़्यादा किसान जो है वो इसको इंस्टॉल जो है वो करवाते हैं। दूसरी ओर सरकार कहती है कि इंडिविजुअल फार्मर जो इंडिविजुअल वे में, जैसे मान लो आप अकेले जो है वो ऐसी कोई परियोजना स्थापित करना चाहते हैं या फिर सोलर फेंसिंग जो है अपने खेतों के करवाना चाहते हैं तो आपको 80 परसेंट सब्सिडी दी जाएगी। अगर तीन या तीन से ज़्यादा किसान है तो 85 परसेंट सब्सिडी, अगर कोई एक किसान है तो 80 परसेंट एट्टी परसेंट सब्सिडी जो है वो दी जाएगी। अभी जो राजीव गांधी राजीव गांधी स्वरोजगार स्टार्टअप योजना का सेकंड फेज चलाया गया है, इसके बारे में हमने पहले भी जो है वो क्वेश्चन पढ़ रखे हैं। क्या क्या बातें हमने पढ़ रखी हैं उनको भी रिवाइज करते हैं। हमने पढ़ा था कि फेज़ टू जो सरकार द्वारा चलाया गया है इसमें जो है वो 21 से 45 एज ग्रुप पूछा जाए तो 21 से 45 के आयु के जो युवा होंगे उनको जो है वो अवसर यहाँ पर दिए जाएंगे। और इसमें जो है वो क्या कहा गया है कि राजीव गांधी स्टार्टअप योजना में जो प्रतिभागी होंगे उनको तीन बीघा भूमि पर जो है वो सौ किलोवाट की क्षमता से परियोजना स्थापित करने के लिए 25 वर्षों तक जो है वो बीस हज़ार रुपया मासिक आय और पाँच और दस बीघा भूमि पर अगर वो 200 और 500 किलो किलोवाट की क्षमता की परियोजना स्थापित करते हैं तो उनको चालीस हज़ार और एक लाख रुपया प्रति माह जो है वो जो है वो प्राप्त होगा, आय के रूप में जो है वो प्राप्त होगा। तो ये सारी बातें इस योजना में जो है वो कही गई हैं। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट बातें निकल कर आई, एक तो हमारे पास एज ग्रुप आया 21 टू 45, सोलर फेंसिंग 85 और 80 परसेंट आया। दूसरा हमारे पास 40 परसेंट जो है वो यहाँ पर आया। तीसरा हमारे पास यहाँ पर आया जो तीन बीघा पर सौ सौ किलोवाट जो सौ किलोवाट की क्षमता है और तीन से ज़्यादा अगर किलोवाट की अगर हम बात करते हैं, जैसे कि पाँच पाँच बीघा ज़मीन पर 200 किलोवाट और 10 बीघा ज़मीन पर 500 मेगावाट इंस्टॉल किया जाता है तो चालीस हज़ार रुपया इनकम होगी और एक लाख रुपया इनकम होगी कैपेसिटी के हिसाब से। तो ये बातें यहाँ ध्यान रखें। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं बोलते हैं in which of the following city tulip garden situated in Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश की कौन सी सिटी में जो है ये टुलिप गार्डन जो है वो स्थित है। ये टुलिप गार्डन जो है वो चर्चा में आया, तो इसीलिए हमने गिरिराज पत्रिका से जो है ये क्वेश्चन इस तरह से डिस्कस किया। देखो टुलिप गार्डन के लिए वैसे तो जम्मू कश्मीर के बारे में आपने क्वेश्चन पढ़ा होगा, परंतु हम बात करें अगर हिमाचल के कॉन्टेक्स्ट में तो हिमाचल में भी एक टुलिप गार्डन जो है वो स्थित है। ये जो है वो कहाँ पर स्थित है? पालमपुर में स्थित है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। पालमपुर को आप मुख्य रूप से क्यों जानते हैं? पालमपुर को आप जानते हैं क्योंकि टी की खेती, चाय की खेती यहाँ पर की जाती है, टी की कल्टीवेशन यहाँ पर की जाती है। सोमनाथ शर्मा जो कि परमवीर चक्र जिनको दिया गया था, जो विक्रम बत्रा है इनको भी दिया गया था, ये ये शहीद जो है ये इसी धरती से जो है वो बिलोंग करते हैं, यहीं से संबंध रखते हैं। अगर हम बात करते हैं करंट अफेयर के क्वेश्चन की कि क्या पूछा जा सकता है, तो एशिया का लार्जेस्ट जो टुलिप गार्डन है वो पूछा जा सकता है कि कौन से स्टेट में है। तो एशिया का लार्जेस्ट टुलिप गार्डन जो है वो इंडिया में है और इंडिया के जम्मू कश्मीर में जो है वो स्थित है, वो भी आपने ध्यान रखना है। पालमपुर में जो है वो एक यूनिवर्सिटी भी स्थित है जिसका यहाँ पर अहम योगदान जो है वो रहता है, वो है कृषि विश्वविद्यालय। यहाँ पर जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जिसको चौधरी श्रवण कुमार कृषि विश्वविद्यालय के नाम से भी जाना जाता है, वो पालमपुर में जो है वो स्थित है। और क्वेश्चन वहाँ से भी बनता है क्वेश्चन कि ये जो चौधरी श्रवण कृषि चौधरी श्रवण कुमार कृषि विश्वविद्यालय है ये कहाँ पर स्थित है? पालमपुर में स्थित है। इसकी स्थापना जो था वो कब की गई थी? तो आप हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय भी इसको कह सकते हैं। इसकी स्थापना 1978 में जो था वो की गई थी। ये बात ज़रूर नोट करें क्योंकि ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, भूल जाते हैं, इनको याद रखना ज़रूरी है। कई बार ये पूछ लिया जाता है कि चौधरी श्रवण कुमार कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है, तो कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि कई बार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ही पड़ी होती है, परंतु आपने ध्यान रखना है श्रवण कुमार कृषि विश्वविद्यालय जो है वो यही है और इसकी स्थापना भी 1978 में की गई थी और पालमपुर में जो है ये स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन में बोला गया है what is what is estimated capacity of Sunni dam hydro electric project. तो बोलते हैं कि ये जो Sunni dam hydro electric project है इसकी एस्टिमेटेड जो कैपेसिटी है ना वो कितनी है? इसकी कैपेसिटी जो है वो 382 मेगावाट है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अब हम जानते हैं कि ये क्यों जो है वो सुन्नी डैम परियोजना जो था वो चर्चा में आई और क्या पूरी बात है, वहाँ से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। एग्जैक्टली ये पूरी योजना जो था वो चर्चा में नहीं थी, परंतु सुन्नी जो शिमला में पड़ता है उसमें पेयजल की व्यवस्था में सुधार किया जाएगा, ये सारी बातें चल रही थी, तो मैंने वहाँ से ये ज़रूरी समझा डिस्कस करना सुन्नी डैम परियोजना। ये जो सुन्नी डैम परियोजना है ये इंपॉर्टेंट परियोजना है और ये परियोजना जो है वो 382 मेगावाट की है और साथ में ध्यान रखना है कि इसको बनाने वाली जो एजेंसी है, एग्जीक्यूट करने वाली जो एजेंसी है वो कौन सी है, जो वो SJVNL है, सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड जो है वो इसको एग्जीक्यूट करने वाली एजेंसी है। कौन सी नदी के ऊपर जो है ये बनी हुई है, तो सतलुज रिवर बेसिन के ऊपर जो है ये बनी हुई है, ये आपने ध्यान रखना है। अब देखो इस प्रोजेक्ट को कब तक कंप्लीट करने का टारगेट रखा गया है, तो लगभग 2027 तक जो है ये टारगेट जो है वो कंप्लीट हो जाएगा।
और अगर बात हुई है एस जे वी एन एल की सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड की, तो आपने यहाँ से एक चीज़ रिवाइज करनी है लुहरी परियोजना के बारे में, क्योंकि उसको एग्जीक्यूट करने वाली एजेंसी भी जो है वो कौन कौन सी है, उसको एग्जीक्यूट करने वाली एजेंसी भी जो है वो एस जे वी एन एल ही है। और ये जो लुहरी स्टेज वन परियोजना है ये कितने मेगावाट की परियोजना जो है वो है, तो लुहरी स्टेज वन जो है वो 210 मेगावाट की जो है ये परियोजना है, ये आपने ध्यान रखना है। और साथ में ही अगर हम बात करते हैं लुहरी स्टेज टू परियोजना के बारे में, तो लुहरी स्टेज टू परियोजना भी है। ये स्टेज टू परियोजना जो है वो कितने मेगावाट की है, ये 172 मेगावाट की जो है वो परियोजना है। तो ये 172 और 210 और 382 मेगावाट की परियोजनाएं जो हैं वो आपको ध्यान रखनी है। बाकी तो देखो कुछ खास नहीं बना था। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which of the following pair is correctly match. तो बोलते हैं इनमें से कौन सा पेयर जो है वो करेक्टली मैच किया गया है। हमारे पास कुछ एक लेक दी गई है, उनका एल्टीट्यूड दिया गया है वो कि, कि, कि किस वो हाइट पर जो है वो स्थित है। एक आर्टिकल आया था गिरिराज पत्रिका में जहाँ पर ये सब जो था वो दिया गया था। सबसे पहले है रिवालसर झील। अगर हम रिवालसर झील की बात करते हैं तो ये मंडी डिस्ट्रिक्ट में जो है वो पड़ती है। लगभग 4420 फीट की एल्टीट्यूड पर ही जो है ये स्थित है, ये आपने ध्यान रखना है। रिवालसर जो है एक ऐसा ऐसे ऐसा तीर्थ स्थान है जहाँ पर जो है वो हिंदू, बौद्ध और सिख धर्म के लोग जो है वो आकर पूजा करते हैं। सभी का जो है ये श्रद्धा का केंद्र जो है वो माना जाता है। तो पहली स्टेटमेंट तो आपके पास बिल्कुल सही दी गई है। दूसरी है हमारे पास सरयोलसर लेक। सरयोलसर लेक जो है वो कहाँ पर स्थित है पहले पता होना चाहिए। तो ये कुल्लू जिले में जो है वो स्थित है सरयोलसर झील। सरयोलसर झील कुल्लू जिले में स्थित है और इसकी ऊंचाई जो समुद्र तल से है वो लगभग 10,800 फीट ही है। बिल्कुल सही बात है, 10,800 फीट जो है वो इसकी ऊंचाई है। और अगर हम बात करते हैं कि यहाँ पर जो है साथ में ही जो है वो जलोड़ी दर्रा भी जो है वो लगता है, थोड़ी ही दूरी पर जो है वो स्थित है। सरयोलसर लेक तक जो है वो यहीं से क्रॉस कर कर जो है वो पहुंचा जाता है। अब तो ये भी ध्यान रखना है जलोरी पास भी जो है वो साथ में यहाँ से रिवाइज हो गया। एक यहाँ पर दी गई थी मणिमहेश झील जो कि डिस्ट्रिक्ट चंबा में जो है वो स्थित है। पहली बात कहाँ पर स्थित है, चंबा में जो है ये मणिमहेश झील जो है वो स्थित है। अगले हम बात करें इसका एल्टीट्यूड कितना है, तो चंबा से देखो भरमौर जो है वो लगभग थर्टी टू किलोमीटर दूर है और यहाँ पर जो ये मणिमहेश झील बनाई गई है वो लगभग लगभग तेरह हज़ार दो सौ सत्तर फीट पर जो है वो बनाई गई है। तो ये भी बिल्कुल सही जो है वो मैच किया गया है, यहाँ पर जो है वो बनाया, यह इतने एल्टीट्यूड पर जो है ये स्थित है। मणिमहेश यात्रा भी होती है, तो मणिमहेश यात्रा जो है वो अगस्त या सितंबर के महीने में जो है वो हो जाती है और ये जो है वो एक बड़ी ही पवित्र यात्रा जो है वो मानी जाती है। साथ में ही अगर हम चंबा के पर्यटन के बारे में बात करें तो ये भरमौर या फिर मणिमहेश आप कह लीजिए, ये जो है वो प्रमुख अट्रैक्शन जो है वो यहाँ की बनती है, जो कि टूरिस्ट को जो है वो सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट जो है वो करती है। अब हमारे पास बचती है एक ऑप्शन, वो है रेणुका लेक। तो रेणुका लेक की अगर हम बात करते हैं तो रेणुका लेक डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में जो है वो स्थित है और हिमाचल प्रदेश की ये सबसे बड़ी नेचुरल झील भी जो है वो स्थित है। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई एक हज़ार नौ सौ तिरासी फीट नहीं है, ये तो गलत हो गया।
अब देखो रेणुका पहले तो कहाँ पर स्थित है ये ध्यान रखना है, सिरमौर में जो है ये स्थित है। दूसरा आपने ध्यान रखना है कि ये कितने एल्टीट्यूड पर जो है वो स्थित है, तो 672 मीटर एल्टीट्यूड में जो है वो स्थित है, ये आपने ध्यान रखना है। 672 मीटर एल्टीट्यूड पर जो है ये लेक, ये रेणुका झील जो है वो स्थित है। और ये जो है वो 672 मीटर से पर ऊंचाई पर स्थित है और चारों तरफ से हरी भरी पहाड़ियों के बीच से जो है वो घिरी हुई है। लगभग 3214 मीटर के घेरे में जो है ये फैली हुई है और इसकी जो शेप है ना वो एक नारी की शेप की तरह है, तो इसीलिए जो है वो माता रेणुका के साथ भी जो है वो इनको जोड़ा जाता है। और परशुराम भगवान जो थे उनकी माता थी रेणुका, जिनकी स्मृति में जो है ये लेक जो है वो बनी है, ये ध्यान रखें। ये भी दिया गया था गिरिराज पत्रिका में। साथ में कुछ एक और भी लेक्स यहाँ पर दी गई थी, जैसे कि पराशर झील जो है वो यहाँ पर दी गई थी। पराशर झील भी जो है वो मंडी में स्थित है। अगर इसके एल्टीट्यूड की अगर हम बात करते हैं तो दो हज़ार सात सौ तीस, दो हज़ार सात सौ तीस की ऊंचाई पर जो है ऊंचाई पर स्थित है और ये 2730 जो है ये भी मीटर में है, ये आपने ध्यान रखना है। 2730 मीटर की ऊंचाई पर जो है वो स्थित है। तो ये भी हो गया इस लेक के बारे में। ये जो पराशर झील है कहाँ पर स्थित है, कितने एल्टीट्यूड पर जो है वो स्थित है, क्योंकि अब देखो सभी को याद हो चुकी हैं लेक्स की कितने कितने कौन सी लेक जो है वो कहाँ पर स्थित है। अब इंपॉर्टेंट जो बनता है वो उनका एल्टीट्यूड जो है वो बन जाता है। तो एल्टीट्यूड आपको मुख्य रूप से याद होगा ना तो आपको अच्छे नंबर लाने में जो है ये काफ़ी हेल्प जो है वो करेगा। अच्छे नंबरों से ही आप पीजीटी PAPER 1 की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो पीजीटी, देखो पीजीटी जैसा मौका तो बार बार आपको नहीं मिलने वाला। पहली बात तो ये है कि जी जान लगाकर तैयारी कर दीजिए। दूसरी बात यह है कि अगर आपको चाहिए हमारी हेल्प तो आप पीजीटी PAPER 1 की टेस्ट सीरीज जो है वो हमारी प्रैक्टिस कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में जो है वो दिया गया है, वहाँ से आप उसको अवेल कर सकते हैं। डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्प आपको मिलेगी, जैसे कि पहले भी जो है वो मिलती रही है आपको अलग अलग सीरीज से, चाहे वो क्लर्क सेक्रेटरीट की हो गई, clerk high court last year की हो गई, और पीजीटी PAPER 1 की अभी आप अवेल कर सकते हैं। नीचे लिंक दिया गया है कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से अवेल कर लेना है। यहाँ पर रेणुका लेक का सही एल्टीट्यूड जो है वो दिया भी गया है ऑप्शन में। अगला क्वेश्चन देखें जी क्या बोलते हैं, बोलते हैं how much amount has been provisioned for Himganga Yojana या फिर हिमगंगा स्कीम। तो बोलते हैं कि हिमगंगा स्कीम जो है वो हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई गई है, इसके लिए कितना प्रावधान, कितनी राशि का प्रावधान जो है वो किया गया है। तो ये कहा गया है कि हिमगंगा योजना के लिए लगभग 500 करोड़ रुपए का प्रावधान जो है वो किया गया है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। आए दिनों ये क्वेश्चन जो है वो गिरिराज पत्रिका में आते रहते हैं, हम डिस्कस करते रहते हैं। कुछ एक ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जिनके ऊपर बार बार क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि हिमाचल प्रदेश में प्राकृतिक खेती को लेकर हो गया, दूसरा हिमगंगा योजना हो गया। हिमगंगा योजना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि अभी जो है वो क्या किया गया है, दूध को लेकर जो दूध या दूध से बने हुए उत्पादन उत्पाद जो होते हैं ना, वहाँ से लोगों को रोजगार दिया जा सके, उसके लिए जो है वो सरकार जोर दे रही है। और दूध के रेट भी जो है वो बढ़ाए गए हैं सरकार के द्वारा, तो वहाँ से भी किसानों को फ़ायदा होगा, इसलिए भी जो था ये गिरिराज पत्रिका में आया। और साथ में ही ध्यान रखना है आपने कि हिमाचल प्रदेश में जो है वो कुछ फ़ायदे दिए जाते हैं किसानों को, जैसे कि किसी की भेड़ या बकरी की मृत्यु हो जाती है तो उसको मुआवजे के रूप में जो है वो राशि छः हज़ार रुपया जो है वो दी जाती है। किसी के गाय या भैंस की मृत्यु जो है वो हो जाती है तो उसको जो मुआवजा दिया जाता है वो पचपन हज़ार रुपये का जो है वो दिया जाता है। ये भी आपने ध्यान रखना है। तो ये मुआवजे हैं, ये इंपॉर्टेंट है। अभी आपने एक और बात यहाँ से नोट करनी है कि जब बात हुई है हिम गंगा योजना की तो आपने एक और योजना यहाँ से नोट करनी है, वो है दूध गंगा योजना। दूध गंगा योजना बहुत बार exam में जो है वो पूछी गई है, एच एस में, एलाइड में, एच पी एस एस सी के, H P public service commission के सभी एग्जाम्स में ये पूछी गई है। दूध गंगा योजना जो है ये आपने ध्यान रखना है कि दो हज़ार नौ में जो था वो सरकार के द्वारा लॉन्च की गई थी और किसकी सहायता से जो था वो लॉन्च की गई थी, तो नाबार्ड की सहायता से जो था वो उस योजना को जो था वो लॉन्च किया गया था। तो इसलिए ये दूध गंगा योजना भी जो है वो इंपॉर्टेंट है। दूध गंगा योजना के साथ साथ हिम गंगा योजना जो नई आई है, बजट में लास्ट टाइम ही अनाउंस किया गया था, वो भी जो है वो इम्पोर्टेंट हो गई आपके लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which Lok which Lok Adalat have been started by Himachal Pradesh government to settle the revenue related matter of the common people. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा जो आम जनता है उसके जो राजस्व संबंधित मामले हैं उनका निपटारा करने के लिए जो लोक अदालत चलाई गई है उस लोक अदालत को क्या नाम जो है वो दिया गया है, उस लोक अदालत को जो है वो क्या नाम दिया गया है ये आपको पता होना चाहिए। तो उसको नाम दिया गया है इंतकाल रेवेन्यू लोक अदालत, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। इसको क्या नाम दिया गया है, इंतकाल रेवेन्यू लोक अदालत, ये आपने ध्यान रखना है। हिंदी में आप इसको इंतकाल राजस्व लोक अदालत भी जो है वो कह सकते हैं। अब देखो पूरा मामला क्या है, पूरा मामला ये है कि हिमाचल प्रदेश में ना बहुत सारे पेंडिंग केसेस हैं जिनमें जो है वो जो है वो लंबित बहुत सारे ऐसे मामले पड़े हुए हैं, जैसे कि तकसीम का हो गया, इंतकाल का हो गया, निशानदेही का हो गया। अब इनका जो है वो जल्दी जल्दी निपटारा किया जाए, मिशन मोड पर जो है वो इनका जो है वो निपटारा किया जाए। सरकार ने इसके लिए जो है वो इंतकाल अदालत आप कह सकते हैं, इंतकाल लोक अदालत कह सकते हैं, इंतकाल राजस्व लोक अदालत कह सकते हैं, इस तरह की कोई पहल जो है वो चलाना ज़रूरी समझा। इसमें क्या होगा, इसमें जो भी तकसीम से रिलेटेड जो है मामले होंगे उनको प्राथमिकता दी जाएगी, प्राथमिकता के आधार पर जो है वो निपटाए जाएंगे। जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं उनके जो उपायुक्त हैं उनको पूरे के पूरे मामले निपटाने के लिए जो है वो सरकार के द्वारा निर्देश भेजे गए। और एक डाटा दिया गया था जिसमें कहा गया था कि हिमाचल प्रदेश में जो तकसीम के लंबित मामले हैं वो अलग अलग जिलों में कितने हैं, जैसे कि बिलासपुर में एक हज़ार चार सौ सात हैं, चंबा में छः सौ अस्सी हैं, हमीरपुर में दो हज़ार चार सौ तेरह हैं, कांगड़ा में बारह हज़ार हैं। ये इंपॉर्टेंट नहीं है परंतु फिर भी आप एक बार सुन लीजिए। जैसे कि लाहौल स्पीति में अड़तालीस ही हैं, मंडी में तीन हज़ार दो सौ आठ हैं, शिमला में एक हज़ार दो सौ अट्ठाईस हैं। अगर हम कांगड़ा की बात करते हैं तो बारह हज़ार चौदह मामले जो हैं वो इस तरह के हैं। तो ये सारा डाटा जो था वो दिया गया था जिसमें जो था वो बताया गया था। तो ये हमने क्वेश्चन के क्वेश्चन के शेप में जो है वो उसको डिटेल से समझ लिया ताकि exam में अगर पूछा जाए, खासकर जैसे पटवारी जैसे exam है ना, इनमें ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आने वाले टाइम में। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं which Which villages is the government going to establish to introduce tourist to culture of Himachal. Hindi में देखें, बोलते हैं पर्यटकों को हिमाचल की संस्कृति से रूबरू कराने के लिए सरकार के द्वारा ग्राम स्थापित करने की जो है वो बात कही गई है। कैसे ग्राम स्थापित करने की जो है वो सरकार ने बात कही है। देखो इसमें सरकार ने कहा है कि हम जो है वो क्या करेंगे, पर्यटन ग्राम जो है वो स्थापित करेंगे। ये आज सरकार ने कहा है, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अब सरकार कहती है कि टूरिज्म को जो है वो बढ़ावा दिया जाएगा। हम क्या करेंगे, हम पर्यटन ग्राम जो है वो स्थापित करेंगे ताकि जो है वो टूरिज्म को बढ़ावा मिला, मिल सके। अब देखो इसी तरह से हमने लास्ट टाइम एक और क्वेश्चन पढ़ा था कि एचआरटीसी के द्वारा जो है जो है वो एक योजना स्टार्ट की गई है, उसको योजना को जो है वो क्या नाम जो है वो दिया गया है, उसको नाम दिया गया है हिम हिमाचल प्रदेश दर्शन सेवा योजना। ये जो हिमाचल प्रदेश की दर्शन सेवा योजना चलाई गई है, इसमें क्या करेंगे, एचआरटीसी की बसें चलाई जाएंगी। प्रसिद्ध जो तीर्थ स्थल हैं जैसे कि खाटू श्याम हो गया, अयोध्या के लिए बस चलाई गई है। हिमाचल में ही जो तीर्थ स्थल हैं जैसे कि ज्वालाजी हो गया, चामुंडा, चिंतपूर्णी, ये नज़दीक हैं, तो यहाँ के लिए एक कनेक्टिविटी जो है वो प्रोवाइड करवाई गई है। और जैसे कि वो बस जो है वो जाएगी ज्वालाजी से चिंतपूर्णी या चामुंडा, तो वो थोड़ी थोड़ी देर रुकेगी भी वहाँ पर एक एक दो दो घंटा, ताकि वो सवारियाँ जो एक बार उतरी हैं वो फिर से दर्शन करके जो है वो उसी बस में आगे का सफ़र जो है वो कंटिन्यू कर सकें। तो इस तरह की योजना चलाने की सरकार ने जो है वो बड़ी अच्छी पहल जो है वो की है। और एक हो गया पर्यटन ग्राम हो गया, दूसरा हमने पढ़ लिया कि दर्शन सेवा योजना हो गया, ये इंपॉर्टेंट योजनाएं हो गई जो कि exam पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है। यहाँ से ज़्यादा हम नहीं जानेंगे, पर्यटन ग्राम आपने जान लिया क्या है। हाँ, यहाँ से हम जान सकते हैं टूरिज्म के बारे में। अगर हम बात करते हैं कि टूरिज्म डे भी क्या कब मनाया जाता है, तो टूरिज्म डे जो है वो कब मनाया जाता है। देखो अगर हम बात करते हैं कि टूरिज्म डे जो है वो कब मनाया जाता है, तो टूरिज्म डे जो है, वर्ल्ड टूरिज्म डे जो है वो 27 सितंबर को जो है वो मनाया जाता है। 27 सितंबर को जो है ये वर्ल्ड टूरिज्म डे जो है वो मनाया जाता है। एक ये क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया और इस तरह का क्वेश्चन हमेशा ही इंपॉर्टेंट रहा है। अगले क्वेश्चन में देखें, बोलते हैं recently which young scientist from Himachal Pradesh has been honoured with the young researcher award 23 in Japan. तो बोलते हैं कि हाल ही में हिमाचल प्रदेश के किस युवा वैज्ञानिक को जो है वो जापान में यंग रिसर्चर अवार्ड 23 से जो है वो सम्मानित किया गया है। कोई भी अवार्ड हिमाचल के किसी भी पर्सनैलिटी को दिया जाता है तो वो इंपॉर्टेंट हो गया। अब ये अवार्ड दिया गया है हिमाचल प्रदेश के एक युवा को यंग रिसर्चर अवार्ड 2023 का, और ये जापान में दिया गया है। तो ये दिया गया है पंकज अत्री को, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। पंकज अत्री को जो है ये अवार्ड दिया गया है, ये नोट करें पहली बात आप यहाँ से। दूसरी बात ये ये नोट करें कि ये कौन से ज़िले से जो है वो संबंध रखते हैं। तो ये पंकज अत्री जो है वो सिरमौर ज़िले से जो है वो संबंध रखते हैं। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा सकता है कि पंकज अत्री को ये अवार्ड दिया गया है वो कौन से ज़िले से जो है वो संबंध रखते हैं, तो वो सिरमौर ज़िले से जो है वो संबंध रखते हैं। देखो एग्जामिनर का कोई पता नहीं होता, वो कोई भी क्वेश्चन किसी भी तरह से जो है वो बनाकर पूछ सकता है।
तो आपको तो हर एक क्वेश्चन के लिए जो है वो बड़े ही अच्छे से जो है वो तैयार रहना है। अब पंकज अत्री के बारे में अगर आप जानेंगे ना तो देखो काफ़ी गर्व की बात है हिमाचल के लिए भी। देखो पंकज अत्री जो है ना, इन्होंने जो है वो Asia Pacific physical society division of applied में जो है वो यंग रिसर्चर अवार्ड 2023 जो है वो जो है वो हासिल किया है। और प्रेजेंट टाइम में इनकी बात करते हैं तो ये डॉक्टर पंकज अत्री जो है वो जापान की क्यूशू यूनिवर्सिटी में जो है वो बतौर एसोसिएट प्रोफेसर जो है वो पढ़ा रहे हैं, अपनी सेवाएँ दे रहे हैं। इन्होंने जो है वो अप्लाइड प्लाज्मा के क्षेत्र में जो है वो बड़ा ही अद्भुत कार्य जो है वो कर रखा है। और ये पन, ये जो है वो जो रिसर्च होता है, रिसर्च में जो है ये चार बार विश्व के दो फ़ीसदी वैज्ञानिकों की सूची में जो है वो आ गए हैं। और डॉक्टर पंकज अत्री को वर्ष 2017 में, वर्ष 2020 में, वर्ष 2023 में विश्व की शोध सोसाइटी की सूची में भी जो है वो स्थान मिला है। तो काफ़ी गर्व की बात जो है वो है। और डिस्ट्रिक्ट सिरमौर के जो है वो रहने वाले हैं, पच्छाद विधानसभा क्षेत्र से जो है ये बिलोंग करते हैं। जो डिस्ट्रिक्ट सिरमौर की पच्छाद विधानसभा है वहाँ से जो है ये संबंध रखते हैं। तो ये क्वेश्चन भी हो गया इंपॉर्टेंट वन क्वेश्चन। अगला अब हमारे पास वन लाइनर क्वेश्चन जो है वो चलते हैं। वन लाइनर क्वेश्चन में बोलते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन में बोलते हैं सोलहवां जो कृषि विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किया गया ये कहाँ पर जो था वो किया गया। तो सिक्सटीन्थ नंबर का ये जो कृषि विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किया गया ये कोची में जो था वो किया गया, ये आपने ध्यान रखना है। कोची में इसका आयोजन किया गया तो ये करंट अफेयर का क्वेश्चन या फिर नेशनल इंटरनेशनल अफेयर्स में पीजीटी में पूछा जा सकता है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं केंद्र सरकार द्वारा मंजूर जमरानी बाँध परियोजना किस राज्य से जो है वो संबंधित है। अब ये जमरानी बाँध परियोजना जो है वो चर्चा में थी, ये जो है वो उत्तराखंड में जो है वो स्थित है, ये आपने ध्यान रखना है। ये कौन सी नदी के ऊपर जो है वो बनी हुई है, तो एक गोला रिवर है। गोला रिवर ये रामगंगा की सहायक नदी है नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में, जिसके ऊपर जो है ये बनी हुई है जमरानी डैम परियोजना, ये आपने ध्यान रखना है। विद the assistance of लगभग एक हज़ार पाँच सौ सत्तावन करोड़ से जो है वो इस प्रोजेक्ट को जो है वो कंप्लीट किया जाएगा और लगभग लगभग 2028 तक जो है वो प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने का टारगेट जो है वो रखा गया है। आगे बोलते हैं मांसपेशियों में किस पदार्थ पदार्थ के एकत्र होने से जो है वो थकान होती है। तो बॉडीज में बॉडी में जो ह्यूमन बॉडी की बात की जा रही है, यहाँ पर जो थकान महसूस होती है वो लैक्टिक एसिड के कारण जो है वो होती है, ये ध्यान रखें। आगे बोलते हैं क्रिस्टोफर लक्सन किस देश के नए प्रधानमंत्री बने। ये क्वेश्चन तो हमने डिस्कस कर भी रखा है, कहाँ पर डिस्कस कर रखा है ये हमने उत्तीर्ण सीरीज में डिस्कस कर रखा है। क्रिस्टोफर लक्सर जो है वो न्यूजीलैंड के जो है वो नए प्रधानमंत्री जो है वो चुने गए, ये आपने ध्यान रखना है, न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री चुने गए थे। अगला क्वेश्चन देखें, उससे पहले देखो अगर आप तैयारी कर रहे हैं Allied Services की, तो Allied Services के लिए भी टेस्ट सीरीज हमने लॉन्च कर रखी है। Allied Services की टेस्ट सीरीज का लिंक जो है वो नीचे कमेंट बॉक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है वो दिया गया है। अगर नेगेटिव मार्किंग से डील करना है तो बड़े ही शॉर्ट में आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और अगर चीज़ें बार बार भूल जाती हैं तब ये ज़रूरी है कि आपने अच्छे से रिवाइज़ किया हो, पढ़ा हो, वही सब चीज़ों को जो है वो पूरा करने के लिए, उन कमियों को दूर करने के लिए ये सीरीज़ जो है वो लॉन्च की गई है। इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है वो दिया गया है, कमेंट बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से अवेल कर लेना। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं हॉकी के मैदान में गोल पोस्ट की चौड़ाई जो है वो कितनी होती है। तो हॉकी का जो मैदान होता है उसमें गोल पोस्ट की जो चौड़ाई होती है वो तीन दशमलव छः छः मीटर जो है वो होती है। इतनी सी बात आप ध्यान रखें कि तीन दशमलव छः छः मीटर जो है वो इसकी ऊंचाई होती है। आगे बोलते हैं ब्रिक नामक अंतर्राष्ट्रीय संगठन की स्थापना कब की गई थी। ये इस ब्रिक की बात की जा रही है, ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना, ये वाला ब्रिक जो है वो इसकी बात की जा रही है। हमने ब्रिक्स के बारे में पढ़ा हुआ है, तो ब्रिक्स की स्थापना जो था वो कब की गई थी, अगर आपको पता हो तो ब्रिक्स की स्थापना वर्ष 2009 में जो था वो की गई थी। अब देखो ब्रिक्स को 2009 में जो था वो स्टेबलाइज किया गया। ब्रिक्स का पूरा नाम क्या है वो भी आपको पता होना चाहिए। इसका पूरा नाम है B stand for Brazil, R stand for Russia, I stand for India, C stand for China और एक एस आता है, इसका मतलब साउथ अफ्रीका जो है वो होता है। 2009 में जो था वो इसकी स्थापना की गई। क्या इंडिया जो है वो 2009 से ही जो है वो इसका सदस्य है? तो आपका आंसर होगा बिल्कुल हाँ। जो ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना थे ना, ये स्टार्टिंग से ही जो था वो इसके मेंबर थे, तभी तो ब्रिक किसको कहा गया। जो साउथ अफ्रीका था ना वो बाद में आकर जुड़ा था, तभी इसको ब्रिक कहा गया क्योंकि 2009 में जो था वो इसकी स्थापना कर दी गई थी। बाद में चलकर साउथ अफ्रीका जो है वो यहाँ पर जुड़ता है। अभी तो कुछ और कंट्री जैसे कि Egypt, Ethiopia, Iran, U U A E जो है वो यहाँ पर जुड़ी हुई है। परंतु ब्रिक्स का आपने ध्यान रखना है, ब्रिक का आपने ध्यान रखना है कि कौन कौन सी कंट्रीज इसकी सदस्य हैं। आपने ध्यान रखना है कि ब्रिक की स्थापना कब की गई थी, क्योंकि यहाँ से एक्सपेक्टेड है क्वेश्चन बनना। एक ये क्वेश्चन ऐसा है कि किसी भी हायर exam में, किसी भी लोअर exam में, कहीं पर भी जो है वो आपसे पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखें जी क्या बोलते हैं। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं recently Himachal first space lab inaugurated at. तो बोलते हैं कि हाल ही में हिमाचल की पहली अंतरिक्ष प्रयोगशाला का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है। जो हिमाचल की पहली स्पेस लैब है, लास्ट एडिशन में मैंने इसके बारे में आपको डिटेल से जो था वो बताया था कि ये स्पेस लैब जो है वो कहाँ पर जो है वो इनाग्रेट की गई है, किस तरह से की गई, पूरा हमने डिटेल से पढ़ा था। अभी आप कमेंट करके जो है वो इसके बारे में बताएंगे। चार ऑप्शन जो है वो आपके पास दिए गए हैं। इस एडिशन की पीडीएफ आपको हमारे TELEGRAM ग्रुप पर मिल जाएगी। TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना, आपको हमारा TELEGRAM चैनल भी जो है वो मिल जाएगा। TELEGRAM पर हर एक इंपॉर्टेंट पीडीएफ आपको दे दी जाती है जो exam में आपकी हेल्प करती है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.